नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं R P S C exam date को लेकर। काफ़ी समय से जो विद्यार्थियों का, अध्यापकों का जो विरोध चल रहा है, उसी से जुड़े हुए कई अपडेट्स की जानकारी इस वीडियो में आगे आप देख सकते हैं। तो न्यूज़ पर चलते हैं। सबसे पहले आज की न्यूज़पेपर की न्यूज़ आपको मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ देखिए, ये जोधपुर से ये न्यूज़ आई है आज। व्याख्याता परीक्षा तिथि आगे करने की मांग रखी। और यहाँ पर देखिए, राजस्थान शिक्षक संघ प्रगतिशील का प्रतिनिधि मंडल संघ के प्रदेश महामंत्री परसराम तिवारी के नेतृत्व में जिला कलेक्टर जोधपुर से मिलकर मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सोचा। और ये परीक्षा तिथि बढ़ाने का जो विरोध चल रहा है वो काफ़ी समय से चल रहा है। और देखिए, आज का फर्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता भर्ती को लेकर दूसरा अपडेट आप ये देख सकते हैं कि आज विद्यार्थियों के द्वारा जयपुर में राजस्थान यूनिवर्सिटी में धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। और ये आप देख सकते हैं, स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा जून जुलाई दो हज़ार बीस में करवाने को लेकर। अब देखिए यहाँ पर इसमें क्या जानकारी दी गई है और भी कई सारी बातें हैं फर्स्ट ग्रेड से जुड़ी हुई, उन पर भी हम आगे चर्चा करना चाहेंगे कि और क्या क्या जानकारी है। तो सबसे पहले आज के सबसे बड़े अपडेट के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा। तो यहाँ देखिए, प्रिय साथियों, आरपीएससी ने स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा दो हज़ार अठारह में नए आवेदन मांगने के बाद जल्दबाजी में परीक्षा तिथि जनवरी के प्रथम सप्ताह में घोषित कर दी है, जिसके कारण अभ्यर्थियों के सामने कई तरह की समस्याएं पैदा हो गई है। उन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए श्री इरा बोस के नेतृत्व में राजस्थान विश्वविद्यालय में दिनांक बीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस यानी कि आज से धरना शुरू किया जा रहा है। और देखिए, ये पूरा एक प्रेस नोट काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है व्हाट्सएप पर, सोशल मीडिया पर। अब देखिए इसमें क्या जानकारी दी गई है, इस धरना प्रदर्शन की हाँ, मतलब क्या उद्देश्य रखे गए हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी दो दिन पहले कई विद्यार्थियों मतलब जयपुर में एकत्रित हुए थे, उनके ये कुछ पिक्चर्स आप देख सकते हैं। ये देखिए, नेहरू गार्डन में एक मीटिंग रखी गई थी और इस मीटिंग में विद्यार्थियों ने धरना प्रदर्शन का निर्णय लिया। अब देखिए इसमें और क्या जानकारी दी गई है। अब देखिए इसमें इस धरना प्रदर्शन के क्या क्या उद्देश्य हैं। बीएड अंतिम वर्ष, एमए व एमएससी अंतिम वर्ष के अभ्यर्थियों को परीक्षा में वंचित होने से बचाना, पदों में बढ़ोतरी की मांग यहाँ पर की जा रही है। ईडब्ल्यूएस आरक्षण में आने वाले वे अभ्यर्थी जो दीपावली की वजह से परीक्षा में फॉर्म में संशोधन नहीं कर पाए, उन्हें पुनः संशोधन का अवसर दिलवाना और परीक्षा तिथि को जून जुलाई दो हज़ार बीस में करवाना, जिससे चुनाव ड्यूटी में लगे राज्य कर्मचारी व अन्य नए अभ्यर्थी को तैयारी का समय मिल सके।
तो ये कुछ मांगे यहाँ पर विद्यार्थियों के द्वारा रखी गई है। और यहाँ पर देखिए, अतः आप सभी से निवेदन है कि कल दिनांक बीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को ग्यारह बजे राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर अधिक से अधिक संख्या में पहुँचे, जिससे आपके हितों को ध्यान में रखते हुए धरने का शुभारंभ किया जा सके। और इसी के साथ देखिए, राजस्थान विश्वविद्यालय की जो अध्यक्ष है बहन पूजा वर्मा जी ने हमें आश्वासन दिया है कि छात्र हितों को ध्यान में रखते हुए मैं आपके साथ हूँ। हम सभी की ओर से बहन पूजा वर्मा जी को बहुत बहुत धन्यवाद। और पूजा वर्मा जी ने भी इसका समर्थन किया है। और ये संपर्क सूत्र आप देख सकते हैं, ईरा बोस, युवराज सिंह, कमलेश। तो ये देखिए, ये प्रेस नोट काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है और इसमें आज विद्यार्थी स्कूल व्याख्या तिथि को बढ़ाने के लिए राजस्थान यूनिवर्सिटी में धरना प्रदर्शन करने जा रहे हैं। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक दिन पहले की ये खबर आपने देखी होगी, स्कूल व्याख्याता तिथि परीक्षा तिथि को आगे बढ़ाने के लेकर राजस्थान के जो मंत्री हैं, मंत्री प्रमोद जैन भाया, मंत्री रमेश चंद्र मीणा और सुभाष गर्ग जी से मुलाकात की और ज्ञापन दिया गया। ये देखिए, इन मंत्रियों को भी ज्ञापन दिया गया है कि परीक्षा तिथि को आगे बढ़ाया जाए, उनके आवास स्थान पर ज्ञापन दिया गया। इसी के साथ भाजपा नेता राजेंद्र राठौड़ ने भी विद्यार्थियों का यहाँ पर विद्यार्थियों को यहाँ पर समर्थन दिया है और इन्होंने ये ट्वीट भी किया था अट्ठारह नवंबर को। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए अट्ठारह नवंबर को बारह बजे ये ट्वीट किया था। इसमें देखिए इन्होंने क्या मांग रखी है, आपके सकारात्मक फैसले की आशा। और गहलोत साहब राजस्थान गवर्नमेंट को ये ट्वीट किया है इन्होंने ट्वीट, और वही राजस्थान शिक्षक संघ की मांग यहाँ पर रखी गई है। इसी के साथ कल की न्यूज़पेपर में भी आपने देखा होगा, ये देखिए परीक्षा तिथि आगे बढ़ाने को लेकर ज्ञापन सौंपा। और राजस्थान की अगर मैं बात करता हूँ तो ये एक ज़िले में ही नहीं है, राजस्थान के कई ज़िलों में अधिकारियों को ज्ञापन दिया जा रहा है। और यहाँ पे देखिए, ये हनुमानगढ़ नोहर से खबर है, वही जानकारी दी गई है कि मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन भेजकर परीक्षा तिथि को आगे बढ़ाने की मांग यहाँ पर की जा रही है। तो ये सारी न्यूज़, सभी खबरें एक जैसी ही है, क्योंकि डेढ़ लाख नए विद्यार्थी इसमें शामिल हो चुके हैं। इसी के साथ देखिए ये कुछ पिक्चर्स हैं। और ये देखिए राजस्थान में एक शिक्षक संघ का नाम है राजस्थान शिक्षक संघ शेखा शेखावत। अट्ठारह नवंबर को इन्होंने मुख्यमंत्री जी के खिलाफ मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन लिखा है। आरपीएससी के जो वित्त सचिव सॉरी राजस्थान सरकार के जो वित्त सचिव हैं, विभिन्न मांगों को लेकर ज्ञापन रखा है। डीए बढ़ाने की मांग की गई है और स्कूल व्याख्याता तिथि तिथि में ये फोर्थ नंबर का पॉइंट आप देख सकते हैं। यही सारी बातें हैं।
तो ये कंप्लीट राजस्थान में इस परीक्षा तिथि का विरोध किया जा रहा है और सबसे बड़ी बात है आज विश्वविद्यालय में धरना प्रदर्शन भी रखा गया है विद्यार्थियों के द्वारा। इसी के साथ मैं आपको कहना चाहूँगा कि अब अगर आप फर्स्ट ग्रेड व्याख्याता भर्ती से जुड़ी हुई जानकारी रेगुलर प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करके भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और इस बारे में आपका क्या कहना है कि परीक्षा तिथि को आगे बढ़ाया जाना चाहिए या नहीं, आप अपने सुझाव नीचे कमेंट बॉक्स में सभी के साथ ज़रूर शेयर करें। और आगामी सूचना जैसे ही मिलेगी फर्स्ट ग्रेड को लेकर जानकारी आपको चैनल के माध्यम से तुरंत दे दी जाएगी। धन्यवाद।